री एजुकेशन की इस प्लेट फार्म पर यह दिया आप नहीं हो तो किरपया चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब शरूर करें नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों कारी पर फिर से स्वागत है और आज एक परिवर्तनकारी कख्षा कारिक्रम में आप लोगों को एक नए तरीके के पार्ठिक्रम और नए तरीके के टापिक रद्धिन करने का मौका मिलेगा आज हम राजमीत विज्ञान विशे को प्रारम कर रहे हैं और यह प्रारम टीजीटी-पीजीटी और आसिस्टिन प्रोफेसर तथा उजिसीनेट के पार्ठिक्रम पर अधारित होगा परन्तु हम राजनीत बिग्यार प्राणव करने के पूर हम बर्तमान सवे में गतिमान भरती की प्रक्रिया जो कि मात्विक्सिछा सिवा चेंबोट से चल रही है तो इसके PGT के पाथिकरम का बिश्लेशन करेंगे और पाथिकरम बिश्लेशन के महत्तु को आप लोगों को बत है क्योंकि जब ऐसा आप करेंगे तो इससे कहीं पर भी राजनीत बिग्यार के टापिक अगर आप धिन कर रहे हैं तो आपको यह जानकारी प्राप्त होगी कि वास्तों में यह हमारे लक्षोर मुखी मार्ग में पाथिकरम का हिस्सा है तो इससे आप उस बिशे में रूच प्रतों हम इस तरीके से उसका विश्लेशन करना कर दंग से वह ज्यारी धनी से करेंगे कि उसके बारे में एक समझ पैदा करना आसान होगा यह दपी यह कहा जाए कि हम पाठीकरम को रट ले तो इस अस्तर पर एक जिन्मेदारी वाली परिछा की तयारी करने पर रटना जै कि मिलेगी उसको तयार करने में और इसके माधिन से उसको हम अच्छी तरीके से तयारी कर भी पाएंगे तो आई हम लोग उसका एक विश्लेशन राजनिक बिग्यां का टीजीटी के लिहास से करते हैं तो जैसा कि आप वाइबूर पर देखे रहे हैं कि राजमत साथ पाठिक्रम विश्लेशन टीजीटी तो आज के हम इस क्लास में टीजीटी के पाठिक्रम का विश्लेशन करेंगे यह दपी यह पूरा क्लास जो प्राग्म हो रहा हो टीजीटी पीजीटी और यूजी आयोग से इसकी भरती की प्रक्रिया दर्तिमान है तो पूरे अगर टीजीटी के लिए राजनीत बिग्यान के पाठिक्रम को देखा जाए तो बेसिकली वो तीन तरीके से बटा हुआ परतीत होता है एक राजनीत इसास सिद्धान के अस्तर पे और दूसरा विचारक के अस्तर पे इसी में विचाधारा भी आती है और तीसरा भारती संद्ध में तीसरा भारती संद्ध में यह तीन परकात से पूरा टीजीटी का राजनी दिव्यार पाठ्यक्रम तीन भागों में बटा हुआ प्रतीत होता है अब हम एक करके इससे संबंदेट टापिक्स का अध्यन करेंगे और आज हम इसके पाठ्यक्रम का विसलेशन करेंगे जिससे इस पाठ्यक्रम के बारे में बहुतर समझ पैदाफ हो सकेगी और विसलेशनों परांद इसके अध्यन के लिए हमें क्या तक्निक अपनाना है हम उस अर्थ के साथ में परिभासा के बाद परकृती, इसके बाद प्रकृती अब देखिये पर रिमासा, परकृती, पद्धती उन्सी इंचे के साथ में परियुग में लाए जाए है या दबुक्स में आपको आगे पीछे में लेगा लेकिन एक समझ पैदा करने के लिए और इसको असमर्ण में रखने के लिए इस तरीके के तक्निक को बताया गया कोई वेपी से परारम होता है तो पहले हम उसके आर्थ को देवके हैं अपना आर्थी बाद परिमासा आता ही ह है तो परिमासा के जब हम पहुंच जाएंगे तो पाय यहां से प्राप्त हो जाएगा और उसके बाद हम उसक्रम को पकड़ लेगा या कि उसकी परकृति और पद्धर लाश्ट में एक जो हो जाता है तो इस तरीके से हम इसके एक बिंदू को या एक टाफिक को कि अपने आप सूइंग में अपतर निकल करके सामने करता है। क्योंकिरी है तभी हम राजनीति साथ कि अधिन करते हैं किरी राजनीति साच कshyante कहीं ने कहीं राज जी के के लिद्धू के चार लो पता तो हम यहां पर आपक के रूंप में राजी ले लिएंगे और राजी सब्सक्राइब सुद्धाइब करें ऑप अध्यूं सब्सक्राइब HUG राजिक के उत्पत्ति के सिध्धाइब ये दोनों ही चीजें एक डूसरे से जूड़ी हुई हैं तब ही राजिके उत्पत्ति के सिध्धाइब तो पहले राजी से इधर की तरफ हम बढ़ेंगे, राजी आएगा राजी की उत्पत्ते का सिधान, अब आप से पूंचा जाएगे, राजी की सबसे महात्रपूर्ट विसेष्था क्या होती है, स्वाइं में इसका आठास्पश होता है कि संप्रभुटा, क्योंकि किसी भी भ संप्रभुटा का अध्यान करेंगे, इस तरीके से आपने देखा राजी, राजी की उत्पत्ति के सिधान तो संप्रभुटा, संप्रभुटा के आफ़ता इहां सा विसेष्था है, संप्रभुटा के प्रकार ये प्यारी चीज़ों का हम इस पाठ्ठेकरम के अंतर के संप्रभुटा जिसके माध्यम से वह नेड़े लेगा और नेड़े का अंपालन किसको करना होगा, वहां की नागरिकों को, तो नागरिक भी अपने व्यक्तितु का अधिकास कर सकें, आगे बढ़ सकें, समाज में सभ्यता और संस्कृत का जिमारा कर सकें, इसलिए उन्हें प्रदान किया जाता है, सोतनतरता प्रदान किया जाएगा, और उन्हें जो है समानता अस्थाफित करने का रज्य के दौरा प्रयास किया जाएगा, और तीसरा जो है अधिकार दिया जाएगा, कि भी अधिकार एक ऐसी स्थिती होती है, जिसमें ब्यक्ति को कोई कारे करने क सुविहां परदां किया जाता है तो इस तुरीवे से आपको सक्तिसारी हम लेकिन यह पता करने का प्रयास्तो यह यह चीज है कि पहले में और दूसरे लाइब में हम सुतंत्रता समानता और अधिकार को देख लिए जब इस तरीके की गद्विधियां होंगी ब्यक्ति अपने लच्छी को प्राथ करने के लिए प्रयास करेगा तो कुछ ब्यक्तियों के दौरा अलेक लिमिट को विक्रास करने का प्रयास के जाएगा कुछ आवांचनी गद्विधियां भी की जाएंगी जिससे अवे उस्थावपन हो सकती है तो इसके साथ में हम कानू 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 योंदंड के सिधान का भी अध्यक करेंगी तो इस तरीके से आपने देखा कि और राज़्निदिक सिधान के अंतरकत उसके पहरे एक पॉंइंट ये में बन रहा है दूसरा में वाइंट ये बन रहा है तीसरा में पॉंइंट ये बन रहा है कि चौथा में पॉइंट यह बन रहा है तो इस तरीके से आप में देखा भरे राज नीद सास के वारे में दूसरा राज जहने तीसरा ब्वेक्त के लिए पुरूप में है और यह जो ब्यवस्था है इन दोनों के बीच में संतुरन बनाने के लिए क्योंकि कानून और डंड क यहां पर हम सासन पड़ाली के बारे में देखेंगे और शासन जो है वो दो प्रकार का हो सकता है एक लोग्तंत्री के लिवस्था हो सकती है और दूसरा जो है फो अधिनायक तंत्र हो सकता है अधिनायक तंत्र हो सकता है कि है इस तरीके से आप में देखा कि भादी यीवे तencia के लिह आजिसे ज्यु जो राजीन इसास्त्र Process जो पाट्र्पर्प पाठ्छे करम है वो इन ही बिंदू के बीच में कहीं न कहीं जो है आता है। तो इस तरीके से राजmined विज्ञान का एग घ्यानिक क्यौन कर्वागत जो से बिस्लेशन है इस तरीके से आप अगर देखते हैं तो आपके अंदर एक समझ पैदा होगा और पूरे पाठीकरम का आपके अंदर समझ पैदा होगा अस्मर में होगा और कहीं पर भी अगर राजवी बिग्यान आप पढ़ते हैं और इंसे कोई ची यादा तो आप तुरंत इस बात को समझ पाएंगे कि यह हमारे पाठीकरम का विशाही से हमें तयार करना चाहिए कि व लोगतंत्र हैं अधिनायक तंत्र है यह तब इसका भी विस्टेशन में किया जाएगा और डिटेलिदे जो है अध्यियंग किया जाएगा यहां पर हम पाथ्टेकरब के तीम हत्वोर बिंदू में से एक बिंदू राजनीत सास्त्र या राजनीतिक सिद्धान्त का जो हमने व दूसरा टापिक हमारा विचारक और विचारधारा आती है। दूसरा टापिक विचारक और विचारधारा आती है। तो इसके अंतरकत हम देखेंगे कि विचारक में हम कौन-कौन से विचारफों का धिन करेंगे। और कौन कौन से विचाल धारा हने होंगी, जो राज़िक दिज्ञान में टी जीटी के लिए हासे महत्पून है. तो इसके अंतरकेत हम दो चीजें दे़ते हैं, एक विचाल धारा, तो विचाल धारा में यहां पे ब्यक्तिवाद है, व्यक्तिवाद है और उदारवाद है और तीसरा है बैज्यानिक समाजवाद है बैज्यानिक समाजवाद है यह दोनों ही सोतंतरता प्रबल देते है और यह समाजवादी बैवस्था से जुरा हुआ है और यह पूजी वादी बैवस्था से जुरा हुआ है यह समानता प्रबल देता है यह सोतंतरता प्रबल देता है यह बैक्ति के बिवेग में विश्वास करता है कि बैक्ति को सोतंतरता प्रबल करनी चाहिए उससे वह स्वेंग अपना है जो है जो है सबसे अची तरीगे से दिकास कर तकता है इस बात प्रबल देता है, यह समाणे ने विभिन प्रकारा के बर्गों में बेक्तियों के अस्तर में यंटर है और जब तक राज्यहसतक र्फ शेक करेगा तो अब तक हम भ्रत्य करेंगे तो इस तरीके कि बच्टिवाद की बात का उदर हुआ और वेक्टिवाद की बात का उदर हुआ वो बिचारक है, तो बिचारकों में दो प्रकार के हैं, एक तो पास्चारक बिचारक एक जो है भारती बिचारक, तो पास्चारक बिचारकों में सबसे लोग प्रिये, जो हमेशा से लगा रहा हैं, वो है प्लेटो और अरस्तू, प्लेटो और अरस्तू ये प्राचीन काल से ह आप से रूप होई हैं कर लाहिए आहाय कि लोगों का नाम एक साथ में आता है संप्रंधः की संदल हुए आगे चल करके ये तीनों लोग एक साथ में जुड़े हुए हैं जो सामाजिक समझोते कि सिधान्त के रूप में राजी के उत्पत्य के सिधान्त का पर्तपादन करते हैं तो इस तरीके से इन दिएनों को पीचारकों के साथ मिल ये उपियोगितावाद से जुड़ा हुआ विचारक बेंथम के बाद मिल आते हैं और पुलन जो हैं जो हैं गिन आते हैं कि एक जो है खाड़ा आपके दिवार के होना चाहिए कि ये भी दोनों उदारवादी विचारक हैं और इनके द्वारा गुनात्मक अवयोज पर बल दिया गया है और मिल के द्वारा गुनात्मक तत्तों पर बल दिया गया है और Green Joner आदल स्वादी विचाधारत का समंधन करते हैं इसके साथ में आप देखेंगे मार्क्स मार्क्स और मार्से मार्सिलियो आफ पर्दुआ मार्सिलियो आफ पर्दुआ इतने विचारत पासचारत्य दर्सन से यहां पर आते हैं जिनका हमें आध्यान करना प्लेट और रस्तु हाख सागू सो बेंथा मिल और ग्री मार्स और मार्सुलिवाफ कर दूबा तो इस तरीके से बहुत ही संचित स्लेबस है और राजनी दिग्याम का अध्यान करने पर इन विचारगों का अध्यान करना आवस्य से भी होता है क्योंकि इसके माध्यूं से हमें आजनीतिक सिधान और राजनीति विग्याम के बारे में एक समझ पाइदा होती है इसके साथ में हमें भातिये दर्सन में अगर देखा जाए तो मनी और तिल मन कोटिल और गांधी आजनी के बिचारक है तो इस तरीके से इन तीनों विचारगाराओं के बिचारगा अध्यान करना है इनके द्वारा दीए सिधान्दों का अध्यान करना है और इसमें एक बर्गपुना आगे बढ़ेंगे तो नहरू अमेर्टकर इलक गोखले इलक गोखले इलक गोखले जिन्न और सुहासचन्द। इतने जो है विचारगों का अध्यान हमें टीजी जी किस लेवस के हिसाब से करना है और ये जिस तरीके से क्रम से बताया गया वो कालिक आधार पे पूर्व से लेकर के उत्तर की तरफ विचारगों के कालकरम को दरसाता है जो आपको समझने में और याद करने में आसानी हो होगी इससे आपको पूरे टापिक के बारे में एक समझ पैदा होगी तो मनुख कौटिल ले दोनों लोग प्राचिंकास है तो नहगादी आते हैं नहीं वह मेटकर उसके बाद आते हैं तिलक गोखले भी चलते हैं हाला कि तिलक जो है और गोखले की विचार धारा में लोग और इसके साथ में दोनों को सब्सक्राइब कि आपको आसानी होगी और तीसरा है भार्किये संदर्व में तो वहार्किये संदर्व में हम देखेंगे जैसे राजनीट बिच्जान का अभी तक जो दो चीजें हमने देखी यह सिधान्त के हुप में इंदेन करना है लेकिन अभी जो हम देखेंगे वो ब्यवार की हुप में अध्यान इस तरीके से परियोग में लाई जाती है कि भारति किसी भी विशे का दोपाइट होता है प्रियोग आत्मक होता है, एक अनुव capital प्रियोग नोख होता है, तो राजनी बिज्यान का जो दूसरा अंतिम जो हाग है, अंतिम जो पॉइंट है, वो भाटिय ить अंधर्ग में देखने को मिलता है और यहां पर हम देखेंगे कि राजनी की बिज्ञान का किस तरीके से अनुप्रियोग किया जाता है तो यहां पर एक विचाध हारा या आउधारना देखना है कुछ आउधारन हैं जिसको इसके अंतरगत असपश्ट करना है हो इसके आउधारान के अंतरगत हम संविधान संविधान जैसा कि क्लास में बता आया जाछका संविधान उत्पते हैं उत्पत्ते हैन कर दाल संविधान होता है लेख़नागं संविधान होता है इसी तरीके से परिवशक्जर आंपर लचीमा समें और और मीज थोई beneficial मßबद्धान कि स ne無man के दो में क्या है ऐसी हम संविधान की मााधिन से चाल को सब्सक्राइब इस समेह जात हाला कि दिस दिए चर्चत कीजाब सरकारह के परकार सब्सक्राइब संसलिये सरकार अध्यच्छीया राष्ट्ठु पत्यः प्रता और जब सरकार होंगे तो सरकार के अंग होगी संभी च्र्फान पर होगे और संभी के सारी जो बेवस्था है जो सारा पाठी आम है वो कहीं ना नहीं एककड़ पर आधारी थाय एक वैग्निक विज्च्छलेशन तबारा पर आधारी थी एक वहाली कर प्रयोगों पराधारी था तो इस तरीके से हम इन हमों पसका पढ़ेंगे पुना अब ये वह हों जो ताइं के लिए स्थापित की नहीं है अब समिधान पढ़ेंगे इसके अंदर गथ हम विसेश ताइं पढ़ेंगे और विसेश ताइं के वाद जो है कि हनावेंटमींटम फॉप और सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद सब्सक्राइब करने के बाद राजनीतिक सिध्धामत या राजनीति सास्थ और विचारत इन दो विंदू का आगे क्लास प्रारण हो करेंगे जिससे पूरे सिलिबस को कबर किया जाना आसान हो सके आपकी तैयारी आसान हो सके इक जान में आपकी दाविदारी मस्बूत हो सके और आपको अच्छे मार्स मिल सकें तो इस तरीके से संभीधान भारतिये संदर्व में इन कीनों विद्वों का ध्यान करेंगे उना हम सरकार की अंध्र को ध्यान रख लेंगे जिस संघात्मक सरकार पढ़ना है संघ सरकार हम पढ़ेंगे कि इसकी इतकर सिधान पढ़ेंगे से इसी तरीके सरकार में अब इसके सरकार में अंग को पढ़ने में था को संसथ कि तरह से होती हैं तो Zach los तो इस तरीके से बहुत हालिका कारिपालिका और नया पालिका इसे का नाम भारत में क्या है भारत हुए यह तीनों अंगा सरकार के किस उलूप में है वह कैसे कार करते हैं कहा से सक्तिया प्राथ करते हैं उनसट कि क्या सीमाएं है कि इत्यादी का जो है हम इसके इंट गदिल करेंगे अंग से तरीके से राज सरकार में आजाएगी संसरत की इस्थान को भिढार में यहां पर राश्ट्रपती है यहां पर राज जिपाल हो जाएगा वहुत ही साइंट्पी विश्लेशन है और उच्छ तम्यालेगे अस्थान पर यहां उच्छ नहीं हो जाएगा दर्चा के लोगतांत्रिक विगेंद्री करना और अस्थानिय अस्थार पर जन्ता की भागीदारी को सुनिस्चित करना तो निश्ची तोरपर यह लोगतांत्रिक विगेंद्री करण यह एक टापिक है आपका लोगतांत्रिक विगेंद्री करण से क्या आप समझते हैं करने के पन्चायत आदा एक उर्ओं है एक घृ जो सपरों में जो हुआ थापित होती है जो लगता रेखिर ग्रांगी चित्रों में उस्की करणा बले बास सभनारों दॉुस्पन स्वार्व पूबिक यू lo वारत के संदर्व में जो ब्यवस्थाइं हैं वो पूरी तरीके से बहुत ही कर्मा का थिहासिक और धारात्मक्त है अब हम देखेंगे कि क्रियानों कैसे होता है कारिकारी गद्वितियां कैसे सरकार की हैं तो यहां पर उसके लिए सरकार बनती है चुनाव होता है और सरकार की सहयता किया जाता है तभी तो सरकार किस देश में चल सकती है तो इसके लिए हम देखेंगे यहां पर हम चुनाव ब कर तोих कि यही तो TOM हो चुनाओं के समय उमीध्वार बनाते हैं जनता के वायरा मत दिया जाता है जो मिद्वार होता है वो जंता की प्रतनिक की रूप में चुनकरके सदर में पहुंचता है, तो राजनीतिक दल यहां पर होगा, राजनीतिक दल जो मैदान में अपने ओमी दोरण पुतारेगा, तो वहां पर मधदान होगा, तो हम मधदान का वियर देन कर लेंगे, यह आपके स्लेबस में पूरी तो यहां पर हम दबाव समून का भी अधियर कर देगे दबाव समून तो इस तरीके से आपने देखा कि चुनाव करवाने के लिए चुनाव आयोगा और चुनाव में भाग को लेगा राजबीतिक दर लेगा और उसके बाद यह जब ग्योस्थाएं संपन हो जाएंगी तो एक दर के द्वारा सरकार बनाएं के लिए सरकार तो सची लिए सहायता लिए यहां पर वर्स अलबर अजायग की जाता है जो गिजिलो में परशांस्नी कजिकारी के सच्छी में कारें करते हैं और इसके मादिम से मंत्री और सरकार की सहायता करते हैं, जो नव करसाही के रूप में होते हैं, तिस तरीके से आपने देखा कि Steppen समाज की संद्चना को प्रभावित करती हैं तो हम समाजिक संद्चनाओं में अंतर गज्यों है जाती संद्चनाओं और कि समाज में इस प्रकार की चीजें होंगी तो जहीं सी बात है जाती संद्चनाओं आपने अपने च्छेत्र की तरफ निष्ठा बेती करेंगी उससे जुड़ने का फ्रियास करेंगी तो उस समस्याग नहीं होंगी तो इसके बाद हम जो है हां एकी करन की समस्या भी पढ़ेंगी क्योंकि इससे एकी करन की समस्या उत्फन होती है अगर ये तीनों तक ना होते तो जाहेजी बाद सब की निष्ठा जो है वह भार्वर्स के प्रति होती सब एक राजनीतिक संस्कृत का सुष्ट विकास होता तो वहां पर एकड़ी समस्या नहांती लेकिन जद सम्दाया और छेत्रवाद इन तीनों ही आधारों पर यहां पर एकड़ी समस्या उत्फन होगी तो इस तरीके से आपने देखा कि यह एक्टिविटी है क्रियानवैं है जखार का और यह समाजी संद्शने समस्या है अब हम र सब्द जो है यूरोपी ये राजनी दिग्यान से लिया गया सब्द है एक ऐसी संगत्षनाप मग धांचा होता है जो किसी भी देश में वरश्टा-चार मिमारक संस्था के रूप में काम कर दे विभिंड प्रकार के वेक्तियों पदा धीकारियों पर लगने वारे आरोपों क कि जांच करने का एक मेकेनिजम डेवलप करता है उस पर पर प्रस्तुत करता है और इस तरही किसी देश में बरश्टा-चार की गद्विधियां और उससे संबंदित मामलों का निक्टारा इसके मादिर से किया जाता है इसे जो भारत में लोगपाल और लोगाल योंत लोग कि यह हो गया अंतरवाश्टी असतर पर हम युद्यान लोगां करेंगे तो इस तरीके से आपने देखा तीओं ही अंगों का बहुत ही ब्यवहारिक बहुत ही यथार्त और बैग्यानिक ध्यानिक से जो है पिसलेशन किया गया राजमीत इसास्त्र का पीजीटी के हिसाब से पाठिकरम यानिकी राजमीतिक से धांत मूल हो गया तो उसके बाद उसमें विचानक और विचाधारा हो गया भारतिया संदर्व में इस राजमीत बिज्यान का अनुप्रियोग हो गया पूरी तरीके से बहुत ही साइंटिफिक धंग से इसका जो भी स्लेशन किया गया है और इस तरीके से करने के बाद आप अपने पाठिकरम के बारे में समझ पैदा करेंगे और जब आपको समझ पैदा हो जाएगा तो यह आप विश्वास मान करके चलिए कि आपका कांफिडेंस लेबल बढ़ जाएगा और तयारी ना सुरू करने से पहले ही तयारी स्लू हो तो इस तरीके से आप अपने पाठे करन के बारे में एक समझ जरूर पैरा किए और ऐसा करके ही जो है आप अपने दाविदाई को बहुत ही प्रिबल कर लेंगे अब यह पाठे करने के साथ उस तरीकों पर अध्य करेंगे जो तरीके आपको तयारी की दौरान इंप्लिमेंट करने हैं इसके अंतर गथम तैयारी के संदर्व में पांच महत्पूर भिंदू पश्चाचा करेंगे पांच महत्पूर भिंदू पर चर्चा करेंगे जिन्हें आपको अपनाना है अपने तैयारी के दौरान जिससे आप तैयारी के बारे में एक बेहतर समझ पैदा कीजिए सबसे पहले तो किसे विवेति को तैयारी करने के लिए लच्च का निधारन होना बहुत जरूरी है लच्च का निधारन होना बहुत जरूरी है और आपको ये पता होना चाहिए कि हम किस विशर की तैयारी कर रहे हैं ये एक सर्वे में इस बात को इसमश्ट किया गया है कि तैयारी करने वाले या किसी फिल्ड में किसी एक्टिविटी में इवारणने वारे लोगों में से सत्तर प्रति स отвеч लोग बहुत बड़ा हैं बहुत ही चोपाने वाले आगप रहे हैं बहुत ही हस्याज्यच्वक्स APIs बुझार्ट बदोड कि में आपको इस तो परियांगा यहां रहा है यह जी कैसे प्राप्ट हो उसकती है यह प्राप्त ही महीं हो पाईगी और चुकि इसके यह प्राप्त हो भी नहीं सकती है इस तरीके से वह बेदित अपने जीमन काल में अस्कर होता है या किसी भी प्रकार के बिजनस भ्यापार में बहुत अच्छे और उचाई वाले अस्थारों पर नहीं पहुच पाता है तो आप अपने लच्छ का निधारण जरूर कीजिए और लच्छ निधारण आप कैसे कर पाएंगे अपनी योगता और अपने जो है छहंता को ध्यान में रखते हुए इन दोनों ही चीजों पर आप मुल्यांतन कीजिए योगता और छहंता आपकी क्या है इसके अनुसार सब्सक्राइब करने के लिए मजबूती से अपने आपको प्रस्तुत नहीं कर पाता इसलिए एक प्रकार की अदर टीचिंग डैलेक्सिंस में कोई आ रहा है तो निश्चित तोरकर हो पीजीटी पीजीटी या नेट और असिस्टिंट प्रोफेसर जैसे एक जाम को एक साथ सब्सक्राइब कर सकता है लेकिन अगर वो एक साथ में वाइंक, रेलवय, पीजीटी, पीजीटी, सिविल सभी जाम की तैयारी करना प्राणा करें तो निश्चित पान की चलिए और उसके सफलोने की संथाना एक बहुत छीड हो जाएगी इसलिए आप इस तरीके से लक्ष पाने के लिए अपने योगिता और छंतापन में धायत कि वे लक्ष को प्राप्त करने का प्रयास करेंगे तो डिफिनिट्ली कोई पावर आपको जोग लक्ष को पाने से नहीं रोप पाएगी ये आप मान कर देचे लिए तो इस तरीके से लच्छ में धाना आपके लिए किमात democrat ने अपने // 병nal अपनी एक इस बात को हाथ था कि हम अज़ दिनी हुजाई पर इसलिए पो 투 क्योंकि हमने बहुत मona करके के विश जो सब्सा है जब लगा देबर लख्ष का निलभारण बहुत ही इंपर्टेट है यानी कि गोड Litta कर मेनेशन इसहीं हरा का बहुत ही महत्तुमद होता है दूसरी चीज है आपके साइट्ग सहाईथी है कि इसके अंतरगत आपके पास पाठ्ठी करम होना चाहिए किसी भी भी से का कीजी ठीका आगर्ब और अध्यन सामाद्ग्री कई लोगों के पास कई लोगों पास जान दों आ तीन बार देने के बाव दोधी पाठ्ठी करहरी पाठ्ष करम होना चाहिए तभी हम सिलेबास खोज पाएंगे और उसका अध्यर करवाएंगे तो पाठ्ष करम महारे पास टेबल पर होना चाहिए ताकि हम उसको देख करके असक्षच हो सके यह दब पूर्व में जो है विसलेशन के इंतर देख हमें जिस तरीके से वाइगा अगर दो से तीन बार आप उसको देखते हैं तो निश्ची तोर पर आपके माइंड में वह एक चिप की तना से जो है लग जाएगा और उसको कभी भूलिंग समगाना है नहीं होगी क्योंकि बहुत ही बैग्यानिक धंक से उसका विसलेशन किया गया है तो पाठ्ष करम अध्यन सामा अगरी प्रते टापिक वाईज होना चाहिए और फिर इस टापिक का इमानगारी से अध्यन होना चाहिए कोई दुनिया की ताकत आपको पने सफर होने और लक्षों प्राप्ट करने से रोक नहीं सकती है तो सचिक सहाई कि आपके पास इस्टेटी मटीरियल ब किसी भी संस्थान में पढ़ने वाली स्टूडेंट के लिए आम बात होती है जब वह तैयारी की दिशा में होता है कई प्रकार की मनववय्यानिक दवाव काम करते हैं छेतर के लोगों की असफलता दवाव काम करती है समाज में रहने वाले लोगों के कमेंट उस पर पास हो कि जिस दिन आप सफन हो जाएंगे वही कमेंट करने वाले वाले वेक्ति आपके साथ में खड़े होंगे और जब तक आप लक्ष नहीं पाते हैं तब तक आपका विरोध करने वाले लोग समाज में दली में स्कूल में हर जहां आपको दिखाई पड़ेगे तो इसलिए आपके पास लेक आफ डिस्ट्रैक्शन होना चाहिए लेक आफ डिस्ट्रैक्शन लेक आफ डिस्ट्रैक्शन बिचलन का अभाव लेक आफ डिस्ट्रैक्शन आपके पास होना चाहिए और चौथा चीज़ है अनुप्रियोग आपको किसी भी क्लास में, किसी भी क्लास में, मैं कहता हूँ, आपको लंदन भेज दिये जा पहने के लिए, अगर वहाँ पर जो भी रूल्स और रेगलोएशन, यानि कि नियों और बीनियों, आपको बताए जा रहे हैं, अगर आप उसको अपने जीवन में डभारी कस्तर प सामिल नहीं करते हैं, तब तक आपको लच्छ प्राफ नहीं हो सकता है, आपकी तयारी नहीं हो सकती है, और आप प्रिप्रेशन के डिफिनीशन को नहीं समस्पाएगे, इसलिए जो भी रूल्स और रेगलोएशन, थाट, थेयरी, कोई बीचीज आपको क्लास में, किसी टी अपने कच्छ में बैठने के बाद सोचिए कि हमें पढ़ाया क्या गया है, और उसको एक बार पूरा मनन में ले आए, यसे को कहा जाता है कि रूल्स और रेगलोशन का अपनी थाट प्रॉस्टेस में इंट्री करवाना, और जब तक आप ऐसा नहीं करवाएगे, तब तक स पच्छों का एक अध्यन कीजिए, समझ पैदा कीजिए, और उससे अधाय सवालों को खल करने का फ्रियास कीजिए, तो यह होगा अनुप्रियोग, यानि कि रूल्स हैं और रेगलेशन को आप अपने थाट अपने थाट प्रासेस में लाएए, और दूसरा जो है, इसको इ 80% सुधार आप तीन दिन के अंतर कर देखेंगे, और अगर ऐसा करने से नहीं होता है, तो आप यह मान की चलिए, कि कहीं नहीं आपके पास समझते हैं, जो आपकी नहीं कर रहे हैं, आप रूल्स और रेगलेशन, रूल्स और रेगलेशन जो भी पहाई जा रही है, उसको अपने थाट प्रोसस में ले आई है, जैसा कि मैंने बता है, उसके बारे में मनंग कीजिए, और उसको इंप्लिमेंट कीजिए, यह नहीं कि अनुपरियों कीजिए, अथाथ उसके आधारिक पाठेकरन का दिन कीजिए, सभी पहलिवों को समझने का प्रयास कीजिए, उससे सब्द की व्याख्याद, सब्द की व्याख्याद, यानि इकस्प्लाइशन, इम्पॉटन आपकोई भी जीमन में अपने देखते होंगे, कोई भी नई चीज आती है या इसी तरीके से जबाब अपने पाठेकरन को देखते हैं, बढ़ते हैं, तो वहां में कुछ ऐसे सब् इसे तरिके से राजनीत से घंध पढ़ना है संप्रभुता सब्दा अग्यें एक सब्ध हैं लेकिन ये अपने आप में काफी अर्थ को समाहित किया हुआ है और जब आप राजनीत दिज्ञान TGT की लिहास से पढ़ रहे हैं या किसे भी विसे को पढ़ रहे हैं तो सब्दों की जो ब्याख्या और उसके बारे में ब्याख्या करके एक समझ पैदा होना बहुत जरूरी है जैसे संप्रभुता कोई पूचता तो आपकी दिमाग में आना चाहिए कि संप्रभुता राजी का एक ऐसा गुण है जिसके माध्यम से वह अपने आंत्रिक और बाहमावों में किसी भी प्रकार कर निड़ा लेने के यह स्वतंत्र होता है और कोई भी व्यक्ति या संस्था उ तो इस तरीके से सब्ड़ की व्यक्ति आप पढ़ रहे हो कोई भीलिश्था सद्राता कोई मतलब को आप ज़रूर परियों कीजिए तो इस तरीके से लच्छिमेंरदार रायाएं की गोल डिटर्मिनेशन और इस टेडिविका दिश्ट्रेक्षण इंप्लीमिंटेशन और इक्स्प्लानेशन यह पांच प्रकार के जिवन में जरू उतारने का प्रयास करते हैं तो आप भूलना भी भूल जाएंगे मैं आपको एक गारंटी के साथ करता हूँ तो इस तरीके से आप TGT के प्रिशलेशन के साथ साथ में इंपाजों पॉइंट को प्रयास कीजिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे आपकी तयारी में एक चमक कार एक नया परिवर्तन बदला हुआएगा और आप ऐसा करके अ परिच्छा में अपने आपको मजबूती के साथ उतार सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ इससे आपको काफी कुछ आसानी मिलेगी और पुरा एक नया क्लास में नया टापी के साथ आपसे मुराकात करेगी तब तक के लिए नमस्कार